महा जोगी स्त्री अरबिन्द एक संखिप्त परिचय प्रथम परजय परिशिस्ट अंतिरिस मार्च दुई हजार चौद विबर्तन इतिहसरे महत्तम मुहुर्तर सत्त बर्षिकी स्मरण ओस्त्र धन्जली लेखक मनोज दास लेखाटी दुई हजार चौद मसिहरे लिखिता मुह पाठकरूछी समिर रणजन दास पुर्भरो निर्धरित भाबे हेव अथबा साधरन दुष्टिरे अकस्मिक भाबे हेव केवे केवे दुई व्यक्तिं कर परस्पर सक्ख्यात इतिहासरे सुजी परे विप्पुल बाव वईप्लविक परिवर्त्तन मुहा कालर प्रभाहको ताहा देई परे एक जुगान्त करी गतिपथर संकेत के वे दुर्ष्यमान स्थूल अस्तर अरे के वे वा अतिन्द्री अस्तर अरे बहु विदित दुईटि दुर्ष्टांत स्मरण करा जाव मगधर नंद राज साशनद्धर अपमानित जुबक चंद्रगुप्त मोर्जयंक सह नंद विरोधि कृद्ध ब्राम्मन चाणक्यंक भेट्ट हैला भारतर राजनोईतिक भाग्यरे सेत्तिकी बेले अन्य सभिंक अजणातरे एक विप्पुणा परिवर्त नर भुमिका प्रस्थु थोई गला एहता मात्र दुई हजार तिन्नी सह बर्ष तलर इतिया सरक था जिब्बा बहु प्राच्चिन जुगकु राजकुमरटिये आसी जनकंको हे पाजत्रे थिबा महादेबंको आसिशपुत अस्त्र हरधनु भांगीपकाईब सिबभक्त परसुरामुंक पाई एहा अस्य हो से तरित बेगरे आसी उपनित हेले सेही उद्धत जुबक सह मुकाबिला उद्धेस्यरे हेला राम्म परसुराम साक्ष्यात चेत्त नारक्रम विकासर इतिहसरे सेही मुहुर्तरे हेला एक नवजुगर प्रभात परसुराम थिले रुद्र प्रतापर अबतर ख्यमता मत्त अउद्धत्यकु दमन करीवा निमनते प्रति सधर स्थूला रूप कुठा रही से प्रयग करी चाली थिले स्थूला स्थररे अपसक्ती बिरोधरे सुद्ध सक्तिर अभिजान अध्यावधी अभ्याहतर ही छी किन्तु सुद्ध सक्तिर अधर्शरूपे रामचंद्र प्रवर्त्तित नईतिकता एबं सत्य परायण तार अभिशेक स्थिकी बेले हेला जत्य बेले परोशुरामं का अभतर महत्त्व स्रीरामं का भितरे बिलिन होई गला से तेनिकी जणे रुशी मात्र होई रहिले स्रीरामंकत्द्वरा प्रस्थुत नुतन चेत्तनार भित्ति उपरेही संभव हेला स्रीकुष्टं का अभतर विप्पुळ अध्यत्मिक प्रज्यार अभतरण उने इसह चौद मसिया मार्थ मास अंतिरिस तरिक अपरण्धरे जेवु साख्या तोटी संभव होई थिला ताहा उपरोक्त स्तात्पर्ज्यपुर्ण साख्यात्त तलिकारे महत्तम संजोजना रिव फ्रांशुआ मार्थ्ता स्थित स्त्रियरविन्दंक बासग्रुहर दुईतनरे स्त्रीमा स्त्रियरविन्दंकु भेटि थिले सेही महुर्तरे दिन तिनिटा तिरिस मिनिट प्राय से हुदेंगम करिथिले प्रुथि मिर असंख्य लोक अग्यान ती मिररे रहिथांतू ना कहिंकी भुप्रुष्ठरे श्री अरविंदंक उपस्थिति ही दिने से अग्यान अलोकरे रुपांतरित है बार तथा दिभ्य जुगर आगमनर निश्चित प्रतिस्ट्रुति विश्वासर एदलिल अनन्य सेही मुहुर्तरे स्त्रीमा स्त्री अरविंदंक सोरूप निर्नय करी परिले बली आम्मे आजी तहा जानुछू बिधातरा पंजिकारे सेही मुहुर्तरे स्पस्ट होई उठिथिव स्त्रीमांक भुमिका स्त्री अरविंदंक जोग जग्यरे सेहेवे पूरोहिता देबे आहुती, चेत्रनार रहस्य लोकरे से निजकु समर्पण करिवे, जोगे स्वरंक दुशह परिख्या निरिख्यार कदबा आधार, कदबा सहजोगी, कदबा सहकरी, कदबा निरिख्यक, एबं कदबा धात्री रुपे श्रीमांकु इतियासर विड़ंबना हेतु फ्रांस प्रत्यवर्तन करिवाकु पडिला सत्त, किन्तु से जोगजग्यर सुत्रपात होई सरी थिला उने इसह कोडिये एप्रिल चबिस्तरे तांको पुनरागमन उत्तारु ताहा जेवु जुग्म तपस्यार रुपनेला आम मनबुद्धिर माध्य बजगे तार आकलन असम्भव किन्तु आकाशकु मापिन अपरिले मध्य महासुन्यको दुरुष्टि पातकले तार असिम तार धारणा करी हुए सही रितिरे मात्रु भिभुति प्रती आस्था सिला होई तांको प्रती उन्मुख हैले से अभुतपुर्व तपस्यार उनाधिक उत्ताप अनुभव करी हुए जेव अनुभुतिकु अन्यकणोसी उपजुक्त सब्द अभावरु ए लेखक उत्ताप बोली कहुछी समय उत्ताप बिना प्रधाहरे ताहा आम्र सित्वनाचेतलारे संचर करे संजीबनीर उस्मता स्थुल जीबनारे मध्य स्रीमांकर प्रती पदख्य बथिला सांकेतिक। तांकर समस्त कर्म पस्चात्रे प्रचन नथिला अतिभूतिक हेतु आध्यत्मिक अंतर दुष्टि बिना ताहर तात्पर्ज्य बुझिये बनाही। किन्तु भक्ति सिक्त मन्न ताहर अभास लभकरिबारु बन्चित हुए नाही। स्रीमांक स्थूल जिवनर प्रासंगिक इति ब्रुत्त एही परी। अठरसह अठस्तरी मसिहा फ्रेववरी एकोईस्तरी खरे प्यारिस नगरीरे से होई थिले भूमिस्ठ। तहीर मात्र बर्षक पुर्भरु तैंक पितामाता मरिस अलफासा एबं मातिल दे अलफासा इजिप्टरु आशी फरासी मातिरे बस्वास अरंभ करि थिले। स्रीमांक जननी माडाम अलफासा इजिप्टरु प्रक्ष्यत तथा सूप्राचिन सम्रट मनक बंग्सधर। तैंक पराद्रुष्टिरे किपरी जणक परे जणे अध्यात्मिय पुरुशंको देखु थिले। से मननक भीतरे सर्भाधिक अंतरंग जणको सब्दटिर तात्पर्जिय नवभुचिमध्य सतस्फृत्त भावरे कृष्टमोली निजे अभिहित करु थिले। तारुनियरे चित्र कलरे साधारण विप्तति लाभ। अतिंद्रिय विज्यानरे विप्पुण साफल्य ये सबुर विबरणी आग्रही मननकु विद्धित। श्रीमांकसह बहुबिधा आदान प्रदान भितरे प्रस्णत्तर अभसररे से आमकु कहिछन्ति ए सरीरर स्थूर स्थिति भित्तिक विश्यस विबरणी संपर करे प्रस्ण कर नही। ए जिबनव्यापी ग्यात साररे हेऊ बा अग्यात साररे। भगवान जहा चाही छन्ति मुँ तहा ही होई छी। सेत्तिकीही अर्थपुर्ण। किन्तु थरे थरे तांकस्मृतिरे उद्भासित अहे उथिला से बहु अतितरे छाडिया सिथिवा निज़ापुर्वजन्म सबुर चित्र। हजार बर्स तलरा दुर्ष्य सबु होई उठुतिले पुनरुज जिबिता। थरे उणैसह चपन मसीहरे सेमिति एक दुर्ष्य से बर्णना करि थिले तांकस्नेह धन्य संतन बर्गंक सम्मु खरे। दुर्ष्यर स्थान सुदुर अतितर एजिप्ट। एक बिराट प्रासाद भीतरे अर्धर्न गुन सीशुटिये गोटिये अबर्जना बाही नाणपाखरे खेलु थिवार से देखिले। पिलाटीर सिख्यक उपरे से बिरक्त हुएंते से कईफ्यत देले। किन्तु आम्यन होटेप पुंकुत एईटा भला लागे। स्रीमांकर मन्य पडि गला। से कहिले से पिलाटी आम्यन होटेप बोली बुझिली। एबं एहा मध्य जानिली जे मूधिली तार मा। इजिप्टर विश्त्रुत इतिहसरे अस्टदस सम्रट बंग्सरे थिले चारी जण आम्यन होटेप। अन्यन्य प्रासंगिक विबरणिकु विच्चारकुनेई ए लेखकर विश्वास। स्रीमां क्रिष्टपुर्व 55 सतब्दिर राजुति करिथिवाद दुइतिय आम्यन होटेपुंकु बुझ्जाव चन्ति। विश्व इतिहसरे प्रथम नारिशासिका सम्रग्नी हुशेप सुट थिले तांक जननी। स्रीमां कर सोनामधन्य जिबनिकार डक्टर स्रिनिबास आयंगार लेखी चन्ति। इतिहसर दिगबड़े अरे कित्ते अतित, सुधुरा अतित पर्जन्त बिस्तरित थिला स्रीमां कर चेतना। सेही कथाटी ही एठारे तात पर्जय पुर्ण। सुप्राचिन काल्डियान, फोयत्सियान, इजिप्ट्सियान, आर्जय, इउरोपिय, सब्भुथिला सेही स्मृतिर अंतरभुक्त। कोनोशी निर्दिष्ट भुखंडरे सिमितनुहे तांक महाप्रण। स्रीमांकर उपरोक्त स्मृतिचरण अधिक भास्षोर होई उठे, उनेई सह बास्तरी मसिहर मार्च 14 तरिखरे तांक बर्तार पट्टभुमिरे। ए धरित्री र प्रारंभरु जेउठरे एबं जेत्ते बेळे चेत्तनार सामन्य र अस्मिरे खाटिये प्रकोटित करिवार सम्भावन थिला, सेत्ते बेळे ही मूतिली बिद्ध्यमन। श्री मांक स्थाई आगमन पुर्वरु आश्रम न थिला। केत्ते जण एकांत विश्वस्त और अनुरक्त सेवकंक गहनरे श्री अरविंद थिले जोगमग्न। से सेवकं मने थिले अत्यम्त भद्र, विब्वेकी तथा बुधिदिप्त। किन्तु सेमानंक स्वभिमान थिला खुब उग्र। परिवर्त्त न शिड़ पृथिवी सम्पर करे जथेष्ट ज्यान थिवासत्य। संस्कार रे सेमाने थिले स्वभाविक रख्यण शिड़। स्रियरविन्नंक प्रथम पर्जेर जिवनकार प्रमुख सिस्य अंबाभाई पुराणी लेखिछन्ति स्रीमानक आगमन आमनिबासरे गोटाये चांचल्य सुष्टि कला। बिंश सतब्दिर प्रथम चौठर सामाजिक ध्यानधारण, मनस्त्यत्यक अवस्था इत्यदी सबी से सब इचराकुनै अवस्थाटी अनुध्यानकले अवस्य सेदिनर से जुबक मनंकर संकट कथा भुजी परिबा। सेमनंक टारू बुद्धी, धीशक्ति, ओज्यानरे, अम्माप मात्रारे अधिक गरियान, आचरनरे अपुर्भ मार्जित, संभ्रम ओगाम्भिर्ज्य, सहनसिलता तथा सहार्ध्यर संगतिरे प्रजोड से इउरोपिय महिलांक सह, स्वाभाविक भावे चलप्रचलहे बार आवस्यकता भडी समस्या, सेमनंक बेपर्वा जिबनरे थिला स्वप्नत्तिता। किन्तु सेमनंक स्मृतिक था मनंकरू आम्मे जाहा जानिबा कुपाउ। सेथिरे आम्मे विश्मय ओपुल करे अभिभुत हेबा अन्नुभुभा करू। स्री मांक जननी सुलभस लेह, सोहर्द्य सह नम्रता, सेमनंक बेपर्वा जानतरे ही, तांक आगरे सेमनंक अब्बनत बेपर्णत कराई दला। स्री मांक सही स्रद्धामय उपस्थितिर प्रभावरेही, अनुगत मानंक संख्या बुरुद्धियवकु लागिला। स्री अरविंद तांक तपस्यार दुरगम्य पर्भरे निमज्जीत रही, उनुगत मानंकर दुरुष्टिर अंतरलाकु चाले जिबा परठारू, ए समाबेश श्री मांक क करुणार अलो करे, प्रत्ती परज्ययरे तांक सांगठनीक वेवस्था अनुषरे विकशित है बा उनेशह 26 रे अंतेवासी संख्या थिला प्राय पचिस, किन्तु अनन्य हेला ए आस्त्रमर चरित्र, अन्य कणसी मठ बा आस्त्रम नाम्म बहन करुथिवा प्रतिस्थानरे, जेउमाने जोगदान करंती, से मने केट्थे का कठ्थरो बाहनियम पढ़न करिवा निमन्ते, मान सिक भावे प्रस्थुत होई आसिथान्ती, पोशाक परिच्छद, खाध्यपेय, निरुपित सम्मय औरे गात्रो ध्थान ठारु अरंभकरी, ध्यान प्राथ्थणार धरावन्धा सुची, से मनंकु अन्युशरण करिवाकु पड़े, स्त्रीमान का अस्त्ताथिला, जेउ अभिप्सुमाने, स्त्री अरविंद आस्त्रमर अंतेवासी हेवाकु चाहिबे, से मने एब्भडी एक बिराट आदर्श प्रती, हुद्धयरे उन्मुखता, वो अनुरक्ती नेई आसितिवेजे, से मनंक उपरे बहिस्रुंखळा आरपकरीबा हेवा बाहुल्या, से मनंक आभ्यांतरिन प्रस्थुती, आपना छाएं, से मनंक बहिस्रतर आचरणकु नियंत्रित करिबा। विबर्त नर आरंभरु, आजिपर्ज्यंत, जेउं अग्यान अंधकार भीतर देई, चेत्तना गति करुछी, सेथिरु उतिर्ण हेबानी मन्ते किएबा न चाहें, धार्मिक तत्व संधानी मनिसर, से आशा पूरण करी परिबा नही। एहा महा सक्ति, अतिमानस, आमचेतनारे अभिसिक्त न अहेबा पर्ज्यंत, से आशा पूरण अहेबार सम्भावन नही। अन्य सब्बु जोगरे, साधक मनंकर निज़निजर व्यक्तिगत सक्ति उपर से मनंक सिद्धी निर्भर करे। स्त्रियर विन्दंक जोगर अभिमुक्य भिन्न। से जोगप्रती उन्मुख साधक मनंकु नही गठित अस्त्रमर चरित्र विन्न। एठारे साधक मनंक सिद्धीर मात्रा आपणा चेतनारे जने केत्ते परिमानरे स्त्रीमानक पाखरे समर पित ताहरी उपरे निर्भर शिळा। अवस्य समर्पण संगे संगे साधककु मात्रुदत्त आध्यात्मिक अन्नुभूती मिलू थिवा। किन्तु ए जोगर उद्धेस्य जे आध्यात्मिक अतर इतियासरे नुटन, से विशयरे साधकमाने अवहितन अरहिले मानसिक द्वन्द्व ओ संदेह अनिभर्ज्य। विबर्तनरे एक नुटन दिगन्त उन्मोचित हेब। सेथिपाईं प्रस्थुतीर अवहनरे अनुप्राणित होई बहु अभिप्सु आश्रमरे जोग्यदान करिथिले सत्त। किन्तु दुईतिय महाजुद्धर अरम्भ परे परे अन्नेक भक्त साम्भव्य विप्पुल संकटरू मुक्तिपाईबा मानसरे स्री अरबिन्द एबं स्रीमांक अभवय वलय भीतरे रहिबा निमन्ते एठरे आस्त्रय लोडिले। उनेशह 55 मसिहा फ्रेवुआरी 25 तरिकरे स्री अरबिन्द जने सिस्य पाखकु लेखितिले। स्रीमां एबं मोपक्ष्यरे एए आस्त्रम चालू रखिबा अत्यन्त कस्टकर होई छी। जुद्ध समयरे एक दिगरे अत्यधिक दर्दाम ब्रुद्धी। अन्यदिगरे अस्त्रमर कणोसी निर्दिष्ट आयोपन्थार अनुपस्थिति जगू से भली समस्या उपुजी थिला। तेव्य से एहा मध्य से ही चिठीरे लेखि थिले। एक दिभ्य सक्ति कार्जय करी हेऊ न थिले ए ब्यापक प्रतिष्ठान ती स्ठीपारंथा नही। आस्त्रमरे कहिंकी केबल सुनिर्भाचित जग्य लोकंकु ग्रहण करा जाऊ नही। से भुली प्रस्ण अनेकंक मनरे उद्धय हेवा स्वाभाविक। स्रियरविंद बुझ्जाई लेखिति लेकी ए आस्रम एक परिख्यागार। समग्र मानव जाती उपरे अतिमानस सक्ति कार्जय करी हेवार अबस्य कता दुरुष्टिरू सबुप्रकार मनिसंक नम्मुनामान एठरे समविष्ट। भिन्ण भिन्ण संस्कार ओकू संस्कार अपुर्ण विश्वास एबं अज्यान रो नानादी बिभिशिका। उचकांख्या समेत सर्वपरी अहं रो नानादी बिचित्र परिप्रकाश केत्ते साधकंकु बारंबार कख्योच्यूत करी छिए। सिमाहिन धर्ज्य सहकरे श्रियरबिन्द एबंग स्रीमा सेमानंकु सहयता एबंग आशिश सक्ति देई सुधरी बार प्रयाश करी छन्ति। श्रियरबिन्द एक पत्ररे दर्शाइथिले अन्यकंक भितरे परस्पर विरोधिक गुण एकत्र रहिथान्ति। प्रथमे श्रियरबिन्दंक महान आदर्शद्वरा अनुप्रणित होई एबंग स्रीमायंक दिव्य आकर्शनरे आकृष्ट होई आश्रमरे अन्यके जोग दियंति। किन्तु किछी दिन परे पूरुणा संस्कार एबंग अहं से आदर्शकु चाप्पी दिये किम्बा तार भूल अथबा एक देश दर्शी ब्याक्ष्य करे। केही केही भ्रांत साधक, अंते वासी मानंकु नई, गोस्ठी बनाई, निज्जे कुन्नी गुरुटिये भली आचरण करे। स्रीहरबिन्दंकु एमंत चेत्ता बनी देबाकु पडि थिला। तुमे आहुरी बुझिवा उचिद्जे, एठरे गोटाय मात्र महासक्ती कार्जयरत, एबं तुम्मर किम्बा आउकाहरी गुरुत्त नाही। प्रत्यके निज्जभीतरे सेही महासक्तीर कार्जय करिता प्रती उन्मुखर अहिबा चाही। किछी साधकंकु नई, गोष्ठी बनाई, केही जोने नेत्रुत्तो ने बार, अथबा से महासक्ती एबं साधक मानंका मज्जिरे हस्तक्खेप करिबार प्रयासन नहेव। साधना सकाशे उन्मुख कोनोसी भाव्वी साधकंकु, कोनोसी आध्यात्मिक गुरुंक प्रेरणारे प्रतिस्थित जेवु प्रतिस्थान आश्रयदिये तहा आश्रम। ए परिप्रेक्खिरे आश्रम भोईले साधकर सर्वनिन्न आवस्यकता, बासस्थान, आहार, परिधियर स्थूल व्यवस्था संगे संगे, गुरु प्रबर्तित नितिरे एकनिस्थर अहिबर सुजग। श्रीमांक व्यवस्था एपरि जणे निज जिवनधारन सकाशे, प्रयोजनिय वस्तुर आयोजनरे कालक्खे पन ना करी, दिव्यसक्तिर सेब्बारूपे, तापाई उद्धिष्ट कर्मरे आत्मनिजग करीब। किन्तु मनिशर गत्यानुगतिक प्रब्रुत्ति, निजकु मिलूतिवा सुजग अनुपातरे, निजव विकासरे एकनिस्थ नरही, अन्यरा तुरुट्टी दर्शाई संतोसलाभ करे। स्रीमांकु लेखिवाकु पडिला, अन्योठारे अथवा परिष्थितिरे किछी भूल रहिछी बुली सिधान्त करीबापुर्बरू, तुम्म विचार ठीक बुली तुमे निजे सम्पुर्ण निश्चित हेबा चाही। एबंग जे पर्ज्यन्त जणे अग्यान ओ मिथ्यामय मामुली चेतनारे थिब, शे पर्ज्यन्त तार क्यों विचार बानीर भुलहेब, एकक मात्र सत्य चेतनाही विचार करी परे। अतवेब, सब्बु परिष्थितीरे विचार दाइत्त्य भगवानक उपरे चाडिदेवा उत्तम। किन्तु हाए। आज जी भडी उनेईसह सतावन्रे मध्य आमभडी साधकमाने निज़निजर अहंग चालित दुष्ट अभ्यास चाडिपरी न थिले। श्रीमांकु कहिबाकु पडिला, मुँ आउ बारंबार एक अथर पुनरा ब्रुत्ति करी परिबी नही। अन्य मने कोण करू छन्ती, से कथा उपरे तुम्मे मने मुन्ड खेळाओ नही। अन्यकु विच्चार कर नही, समालोचना कर नही। अन्यसह निजकु तुलो ना कर नही। शे सबु तुम्मकाम नुहे। अस्त्रम गतनुगतिक सामाजीक प्रतिस्थान नुहे। एठाकु जणे आस्से निज़ अधिकार शाभ्यस्त करीबाकु नुहे। बरंग बिपरित प्रयाश करीबाकु। अधिकार बध दिव्योशक्ति पाखरे समर्पण करीबाको, अथबा तहाकु निर्मुण करीबाको, आस्त्रम सामाजिक अर्थरे सुखमय जिवन जापन सकासे कहाकु निमंत्रन करियाने नही, साध्रनारे बाधाभिग्न, अहां उपरे अग्धात अनिबर्ज्य, कारण सही सबुकु साम्नाकरिबाद द्वराही, आमर अध्यत्मिक प्रगती सम्भवपर, किन्तु ए मौलिक सत्य पासुरिदेई, अन्यमाने आराम्रे अच्छम्ति बोली धरी नही, केही केही हत्ताशा अनुभवकरंती, स्रीमांकु कहीबाकु पड़ीछी, जेउमानंक पाई एठ एठरे जिवन दुर्भी सह मने हुए, एबंग जेउमाने एठरे निज्य अभिणसित स्वाच्छंद्य पाउन्ति नही, से मने एठरे नरहिवा उचित, स्वाच्छंद जिवनर व्यवस्था आमर अभिमुक्यनु है, दिभ्य जिवन पाई प्रस्थुति ही लख्य, जहा एक अभिन्य अभ्यापर, पीपल who feel miserable here and find that they have not the comfort they require ought not to stay, after all our aim is not to give to people a comfortable life, but to prepare them for the divine life which is quite a different matter, श्री मा अहुरी मध्य साध्धक मनंकु स्मरण कराई देले, एठरे आम्म पाई मात्र गोटिये कथा गुरुत्त्व पुर्ण्य, आम्मे भगवानक पाई अभिप्सा पोषण करू, भगवानक पाई जिवन धारण करू, तांक पाई कार्ज्य करू, आश्रम औरे अंतेवासी मनंकर सत्त दुर्बळता, अबाध्यता, अकृतग्यता, एबं आश्रम विरोधि कार्ज्य कळप सत्त्वे, श्री मा जेउं प्रकार ख्यमा चरण करू थिले, सहन शिलतार जेउं दुरुष्टंता रखू थिले, तहा कनसी मानुसी सम्भव परनुहे, नणेनी कांता गुप्टंक भासारे, श्री मांक व्यक्तित्त्वरे थिला दुई दिग, दुई बाहु, दिभ्य एबंग मानविक, शेही दुई बाहु जोगे, शे साधक मानंको निज निज निम्न चेतनार विश्ठारू रख्या करी छन्ति, आजजी स्थूला भावरे दृष्यमान न अथिवा सत्वे, श्री मां ताहा ही करी चली छन्ति, आमो भली आस्रमबासी मनंको, आमो ग्रहन शिलता अनुपातरे जथा संभव सुरक्ख्या देबा संगे संगे, विश्वभ्यापी संख्यारे क्रमागत भावे बुग्दिलाव करु तांकर असंख्या संतान एबं अनुगत मनंक चेतनारे दिभ्य विभुतिरस पर्षदेउ छन्ति, आस्रमर प्रतिती विभाग तांकरी स्रुष्टी, से सबकु से जिवन्या सदेई छन्ति, मानव चेतनारे दिभ्य सक्तिर प्रभावकु आहुरी व्यापकतर करीबार परि परिख्या रुपे आस्रम परे से अरविल भली दुस्चाहासिक अंतर्जातिक परिख्या आरम्भ करी छन्ति, अग्यन मनिशर विच्चाररे क्यों काम बडत क्यों काम छोट्ट, आमर से मुढता दुरिभुत करी भगबत समर्पित जाबतिय कर्म किपरी जोगरे परिणत ह भुए परे से सत्य, से आमकु बारमभारस मरण कराई देए छन्ति, श्री अरविंद तांकर एक कारीकारे दर्शाइथिले बड़ा-बड़ा संथ मने चमतकार प्रदर्शन करंति, आहुरी बड़ा मने से सबुकु ताचल्य करंति, सब्बुठु बड़ा मने ताचल्य संथमने समस्त निती नियम, ध्यानधारण रू प्रमुक्त सेशवुर उर्धोर सेमानंक चेतनार स्थिती स्रीमांक चमत करिता सहस्र संथान, आस्रमरे, भारतरे एबं विश्वर विभिन्न प्रांतरे旦ांकर प्रति उन्मुक्त अनुगतमने अनुभब करिछन्ती स्थूण स्तररे मध्य केही केही तारा प्रथ्यक्ष्य द्रस्टा डाक्तर प्रमत्कुमार सन्यलूंक दुरुष्टांत निया जाओ स्रियरविंद उनेशह पच्चास मसिहा डिसेम्बर पांच तरिख प्रत्तिवस पुर्भरु कोणेवर त्याग कले किन्तु दिर्गोचारी दिन जाए मृत्तिवर कोन से लख्याण तांको सरीररे देखा गला नही नो तारिखरे जाई तांको समाधिस्थ करा गला एक था समस्ते जाणंती से ही समय भीतरे थरे से दिव्व्य सरीर पाखरे श्रीमा एबंग डक्टर सान्यालंक व्यतित आउग केही नथिवा अबसररे डक्टर महासय श्रीमांको पचरीदले गुरुदेवुनक को कलेबर सेमिती दिप्तिमान रहिबर रहस्य कोण साध्धारण सत्यटिये उच्चारण कलाभणी सोररे स्रीमा जणाईले की से कलेबर जेउं अत्तिमानास सक्ति धारण करी रखी छी से अलोक शे कलेबररु अपसरीत नहेवा पर ज्यन्त तोही उपरे प्रक्रुतिक नियमा कार्ज्यकारी होई परिबनाही साहसोभरे डाक्तर महास्वय पचरीले मा मुशे अलोक थरे देखी परंति नही स्रीमास पर्षकले डाक्तर महासरंक सीरो देश से भाग्यबन संतानो देखीले से कलेबरकु अस्त्रेले सा बद्ध करी रखी थिबा अपुर्भ कनक निळद्धुईती अतिमानस अलोक एहा स्रीमांक स्थस्फूर्थ कृपर एक द्रुष्टन्त किन्तु तांकर प्रकृत चमतकर आम्मे सब्भिये आम्मो चेत्तनारे अन्नुभव करी परिबु एहा हितिला तांकर प्रतिश्थूती एबंग प्रत्यासा परिशेसरे एलेखक स्रीमांकु निजरा प्रत्थम दर्षन कालीन अभिज्यताटी स्मरण करूछी आध्यात्मिक द्रुष्टिरू एपर जैर अभिज्यतार विबरणी प्रदान उचित की अनुचित से सम्पर करे मन्न अंदोलित हेवापुर्ववरु एहा केतेकंक आगरे अभिव्यक्त करी सरी थिली अतायव लिपिवद्ध करूछी अर्धसताब्दिरू एक बर्ष अधिक तलो कालर कथा ए संधर्भटिर रचनाकाल दुई हजार चौदर प्रारम्भ से दिनटी उनेई सह ते सटी मसिहर फ्रेव्बु अरी एकोई स्तरिख बात्ता बरण निस्थब्ध केते हजार नरणारी आश्रम कोठार पुर्व त्रित्रण बारम्दा उपरे दुरूष्टिनी बद्ध करी दंडेयमान येडे बड़ समावेशटिये होई थिव अथच खिड़तम धोनीमध्य सुभु न थिव एहा अस्वाभविक निस्चेय किन्तु बड़ प्रित्तिपद से अस्वाभविक ता से पवित्र निस्थब्धता जे परी आहुरी घन्निभुत होई आशु थिला स्रीमा आबिर्भुत हेबार मुहुर्त आसन्न सह सह आगन्तुकंक छडा आश्रम भासी मने मध्य तांक दर्षन पाई थिले अधिर जेतु बर्षाधिक काल तांक दोईनिक दर्षन रू सब्भिये बन्चित थिले ए लेखकरा उर्ध्य द्रुष्टी मध्य से आकंखित परी सररे थिला निबद्ध तेब्बे केत्य बले टिकिये अन्या मनस्का होई पडि थिले हठत चेत्ती उठिले सत्त जेपरी मो द्रुष्टिया गरे अबतरण करीछी एक असंभव द्रुष्टिया मु कण तंद्राचन्न भाबे विश्मय कर एबंग अबास्तव सोपन टिये देखुची किन्तु निजव उपरे मोर सम्देह हेला अबिलंबे दुरिभूत मु देखुची स्रीमांको अन्त तह ए जिबनरे प्रथम थर पाई किन्तु पुर्भरु आलको चित्र एबंग छाया चित्र माध्यमरे जो मुखमंड़ शह मोर परिचय थिला एहा कण सही सबु चित्रर आधर असम्भव से मुहुर्तरे मु जाहा देखुथिली तहा कण सी मनिशर मुह होई परेना तहा अतिंद्रिय सर्गा दपी सर्गा गता एका अलोकिका साउंदर जरनिर ज्याष इंद्रधनुर बर्णवई चित्रिय सह दूर दिगंतर सुर्जयस्त कालिन प्रसांत अभर अभिश्वास्य समाहर मो कलपनार समस्त देविंकर माधुर्जर एकत्र एबं एकांत प्रतिफळन तहा अभिश्वास्य अभर्ननिय गोटिये पार्थिव मुखमंडल एडे संदर्जय धरी रखी परे सोचक्ष्यूरे संदर्शन करी न थिले मो कलपना करी परी न थन्ती स्मित्त हसटिये खेडाई स्रीमा अपसरी गले किछी समय पर्जन्त मो निज्ज अभिज्यता मोते अभिश्वासमने होई थिला ए अभिज्यता ही मोभितरे आणि देई थिला एही अटणड़ प्रत्ययू तांक पदप्रांतरे स्थानपाईबा ही हेब ए जिबनर परमसर्थ कता परे बुझिली मुझाहा देखिली ताहा स्रीमांक महालकमी विभव विकिरित अनवद्य स्वर्ग संदर्ज्यर एक जलक से दुर्श्यर पुनरा ब्रुत्ति होई नही किन्टु क्रमे जानिली तांकर आहुरी कित्य संतान सहिस्निग्ध विकिरणर अभिज्यता अर्जिछन्ति कहा कुबा मिलीछी महास्वरी रूपी स्रीमांकर प्रज्यस पर्ष कहा कुबा मिलीछी महाकाली रूपी स्रीमांकर सक्तिस पर्ष कहा कुबा मिली छी महास्वरस्वति रूपी स्रीमांकर प्रेरणास पर्ष जोग्यस्वर स्रीरविंदंक सह दिभ्यजननी स्रीमांक सक्ष्यात आध्यात्मिकतर इतिहसरे तथा विबर्तनर प्रचन इतिहसरे एक चेतन दप्य एक देविप्यमान मुहुर्त सेही साख्यात्र आसिरब्दरु सम्भव पर हुईची आमर एहस्रम। सेही साख्यात्र फ़ल आम भली सहस्र नर नरिंक चेतनारे सुभंकर विप्प्रव। मानवरभ विश्यत उपरे विश्वाष, विश्वभ्यापी बहु हताश व्यंजक घटना सत्वे सेही साख्यात जोगु आम जिवनरे अनास्वधितपुर्व सर्थकता बोधर अभ्युदया स्रीमांक कोहिबानुसारे स्रियरविन्दंक बिना तांक अस्थित्तो ही नही तांक बिना स्रियरविन्द अप्रकटिता Without him I exist not Without me he is unmanifest 13. March 2014 आजजी आम कृतक्यता ब्याप्त हेव सहे बर्स पचको एबं अना गता अमापस तब्दिया गको